जय जवान जय किसान। दोस्तों, SANDHU AGROFARM के YouTube channel पर मैं डॉक्टर राजवीर सिंह संधू आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम फिर से एक बार आए हैं Apna Kisan Farm पर, जो पिछले पाँच साल से fish farming कर रहे हैं। इनके कई मॉडल हैं, जिसमें इनका गोट फार्मिंग भी है, पिग फार्मिंग भी है, इनका देसी पोल्ट्री का भी सेटअप है। कमेंट बॉक्स में आप लोगों के कमेंट थे कि इनके फार्म की एक वीडियो और बनाई जाए, और आज इनके यहाँ पर फ़िश की हार्वेस्टिंग हो रही थी। इनका अभी बारह एकड़ में ये फ़िश फार्म है और दस एकड़ ये और बढ़ाने जा रहे हैं। तो आइए हम जानते हैं आज इनके इस पाँच साल के machli palan के अनुभव के बारे में। हमारे साथ में हैं चौधरी हरविंदर सिंह जी। तो चौधरी साहब, सबसे पहले हमारे दर्शकों को आप अपना परिचय दीजिए।
सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मैं हरविंदर सिंह Apna Kisan Farm से, ग्राम नया गांव, पोस्ट Nogawan sadat, जिला अमरोहा, हमारा मुरादाबाद के पास में पड़ता है, उत्तर प्रदेश।
चौधरी साहब, आप जब fish farming में आए उससे पहले आप क्या करते थे?
उससे पहले मैं जो था एक घर का मतलब प्रेशर था अलग टाइप का। मैं जो था पढ़ने चला गया था लखनऊ, तो वहाँ पर जो था डीएम डिग्री थी यूनिवर्सिटी में, रुपये फंस गए थे वहाँ पर। फिर यहाँ पर आया, घर वाले बोले कुछ काम कर। फिर मैं बी ए भी कर रहा था अमरोहा से और मैं चला गया था दिल्ली। फिर जॉब की तलाश में था, तो मेरी जॉब स्टार्टिंग हुई थी तीन हज़ार रुपये से। एक सुपरवाइजर लगा था मैं कंस्ट्रक्शन कंपनी में, और मैं आठ नौ साइडें संभालता था। कुछ साइडें मैंने अपनी भी करी, ठेकेदारी भी करी है। उसके बाद फिर एक टाइम ऐसा आया कि सारा कुछ ख़त्म सा ही हो गया था, काम नहीं चल रहे थे, नोटबंदी हो गई थी। फिर मेरे भाई यहाँ पहले से ही कर रहे थे fish farming, फिर मैं आया और उनके साथ उनके सहयोग करने लगा और साथ में लग गया।
आप पिछले पाँच साल से fish farming कर रहे हैं और आज की डेट में आप एक कामयाब फ़िश फार्मर हैं, तो एकदम से तो आप कामयाब हुए नहीं, क्या उतार चढ़ाव आपने देखे, थोड़ा सा इस बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
हाँ जी, देखो कोई भी काम करो, कोई सी भी फार्मिंग हो, इसमें जो है मोर्टिलिटी ज़रूर होती है, मृत्यु दर। लेकिन ऐसा होता है पहले हमारी ज़्यादा होती थी, पच्चीस पच्चीस परसेंट तक हुई है, जैसे कैलकाटा से हमारी मछली आई है। लेकिन धीरे धीरे हमारा एक्सपीरियंस बढ़ता गया और मृत्यु दर कम होती गई है, मुश्किल से पाँच दस परसेंट होती है। तो कुछ किसान भाई जो है बच्चे हमारे यहाँ से लेते हैं, जैसे अगर वो सौ किलोमीटर के एरिया में लेंगे हमसे तो उनकी मोर्टिलिटी एक दो परसेंट होती है, क्योंकि वो बच्चा जो है हमारे तालाब पर आकर संभल जाता है। जो भी उसमें कुछ लगाना होता है, मेडिसिन से लगती हैं, उससे बच्चा ठीक हो जाता है, उसके बाद वो लेते हैं।
अब हैचरी भी बन चला रखी है ना आपने,
हाँ, अभी जो हैचरी के पौंड हमारे छोटे छोटे हैं, आधा आधा एकड़ के हैं, और हम जो है अब आने वाले समय में पैंतीस बीघे में एक हैचरी पौंड खोल रहे हैं, जिससे जो है जो भी तीन चार राज्य हैं अपने पास में, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, हम वहाँ पर भी सप्लाई देंगे और एक अलग ही टीम बनाएंगे कि उनका बच्चा जो है सुरक्षित वहाँ तक पहुँचे।
हैचरी के लिए क्या क्या ज़रूरतें होती हैं शुरुआत करने के लिए?
हैचरी इस तरह से दो तरह की होती है, एक तो टेम्परेचर होता है, वो तो हम नहीं कर पाएंगे करके, जैसे कैलकाटा में है, क्योंकि उससे ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए होता और उसके लिए मछली का साइज होता है पाँच छः किलो की होती है जो ब्रूडर होती है, क्योंकि हम पाँच छः किलो की नहीं कर पाएंगे उसे, ज़्यादा ज़्यादा हमारे पास तीन किलो की हो पाती है। उसके बाद सर्दी आते हैं तो पंगेसियस की मोर्टिलिटी हो जाती है। हम एक काम कर सकते हैं कि हम छोटा बच्चा लेंगे वहाँ से, और बड़ा करके अपने किसान भाइयों को प्रोवाइड करेंगे।
मतलब आप वहाँ से जीरा बच्चा जो कहा जाता वो लेंगे और उसको फिंगर साइज करके आप आगे प्रोवाइड कराएंगे किसानों को।
जी प्रोवाइड करेंगे। जी
आपके तालाब की हमने जो पहली वीडियो बनाई थी वो चार महीने पहले बनाई थी।
जी
दर्शकों की डिमांड आई कि एक वीडियो आपके यहाँ की और बनाई जाए कि क्या इन्होंने उतार चढ़ाव या क्या तरक्की की है और हार्वेस्टिंग इनकी कैसी चल रही है। थोड़ा सा आप हमारे दर्शकों को आप इस बारे में बताइए।
देखो, होता ये हर कोई जानकारी देता है। अब डॉक्टर साहब दोबारा आए हैं तो आप देख भी सकते हैं ये हार्वेस्टिंग हो रही है और हमारी मछलियाँ जो हैं एक किलो, सवा किलो, डेढ़ किलो तक की निकल रही हैं। लेकिन एक कड़वा सत्य यह भी है, कुछ मछली जो है हमारी अभी छः सौ ग्राम की भी हैं, सात सौ ग्राम की भी हैं। तो इसलिए हम उन्हें ग्रेडिंग करके जो बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं उन्हें हम मार्केट भेज रहे हैं और हमें रेट भी अच्छे मिल रहे हैं। हमें यहाँ से जो है एक सौ दो, एक सौ पाँच का रेट मिल रहा है। अगर मंडी लेके जाते हैं तो हमारा दस रुपये किलो पर खर्चा आता है, वो हमारा बच जाता है। और रास्ते में जो आने वाली मोर्टिलिटी है या कोई दिक्कत है वो हमारी नहीं रहती। हम यहाँ पर अपने रुपये गिन लेते हैं और माल बेच देते हैं। अब जो ये मछली रह गई है छः सात सौ ग्राम की, अभी हमारे पास जो है दो महीने का समय है। दो महीने में जो है हमारी वो आठ सौ नौ सौ ग्राम की हो जाएंगी। तो मुझे पूरी उम्मीद है लगभग एक किलो या एक हज़ार पचास ग्राम का एवरेज हमारा आएगा। अभी आप देख रहे हैं हम जो है ये मछली निकल रही है हमारी, गोल्डन की भी हार्वेस्टिंग हो रही है, रोहू की भी हो रही है, तिलापिया की भी हो रही है। ये कुछ मछलियाँ ऐसी हैं, गोल्डन हो गई जैसे तिलापिया हो गई, इन्हें आप तालाब से अगर ख़त्म भी करना चाहें तो आप ख़त्म नहीं कर सकते क्योंकि इनका ब्यात होता रहता है और ये बढ़ती रहती हैं। तो इसलिए हम डालते नहीं हैं ना तो भी ये हो जाती हैं। लेकिन तिलापिया के जो रेट है हमारे यहाँ बहुत कम है, मात्र सत्तर रुपये मिलते हैं। कई जगह कई राज्यों में ऐसा भी है कि इनके एक सौ बीस भी हैं, तो उन राज्यों के हिसाब से ये मछलियाँ जो हैं बहुत अच्छी हैं।
आप जो अभी हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, क्या प्रॉफिट है और क्या अर्निंग की है आपने इसमें?
वही है, वो सारा हिसाब तो निकल कर बाद में आएगा। हमारा एक किलो के पीछे खर्चा वही है साठ पैंसठ रुपये आना है और एक सौ पाँच जा रहा है,
तो लगभग चालीस रुपए के आसपास आपका एक किलो पे प्रॉफिट आता है आपको।
प्रॉफिट है।
अभी आप तिलपिया का जिक्र कर रहे थे कि आपकी तिलपिया सस्ती जाती है, तो आप महंगे रेट वाली मछलियां भी तो पाल सकते हैं।
जी ऐसा नहीं है हमने कोशिश नहीं की है, हमने कोशिश की है। पिछले साल डाला था हमने सोल, और जो है जो बच्चा लेकर आए थे हम वो सात हज़ार बच्चा था, कुछ तो था इतना दो ढाई इंच का और कुछ था उसमें आधा इंच से कम। तो उसमें जो छोटा वाला बच्चा था हमारा वो रास्ते में आते आते ही खा गया था, क्योंकि वो जो है लाइव फिश खाती है। अब उसके बाद जो था हमने तालाब जो थे अपने सुखा भी दिए थे, जैसे ही ज़मीन है बिल्कुल ऐसे सूख गए थे, सात आठ दिन तक पड़े रहे। उसके बाद जब हमने अगले कल्चर के लिए उसमें पानी भरा तो उसके बाद मैंने नोट करा और फिर मछलियाँ मुझे फिर दिखाई देने लगी। तो उससे हमारा एक तो नुकसान है कि उसे हम साथ में इसके नहीं कर सकते, क्योंकि हम दोबारा बच्चा डालेंगे, ऐसा नहीं बड़ा बच्चा डालेंगे, वही दस ग्राम का डालेंगे, वो उससे भी खा जाता है। और अब जिस पॉन्ड में भी निकल रही हैं, अब आप देखिए ये मछलियाँ निकली हैं, चार मछलियाँ हैं ये, इनका वेट तीन किलो आया है। जाती तो अच्छी हैं, ये पाँच सौ रुपये किलो बिकी हैं, लेकिन फिर ये नुकसान भी है। ये मछली जो है उनमें ज़्यादा सफल है। जैसे पुराने तालाब हो गए कि उसमें बच्चा डाला नहीं, अब पड़े हैं पुराने निकल रहे हैं, उसमें तो अच्छा प्रॉफिट दे सकती है, लेकिन आपको जो है हर साल कल्चर करना है तो उसमें ये सफल नहीं है।
आप सोल को नया तालाब बना के भी तो पाल सकते हैं जिसमें कोई मछली का बच्चा या बड़ी मछली नहीं होगी उसमें।
वो प्लानिंग में है मेरा, वो हम अलग अलग कल्चर करेंगे, छोटे छोटे पॉन्ड बनाएंगे एक एक बीके के, उसमें सिंगी होनी है तो सिंगी होनी है, सोल होना है तो सोल होना है। सिंगी के लिए ऐसा करना पड़ता है, जो पी वी सी के पाइप आते हैं हमारे चार इंच के, सिंगी मछली को घर की ज़रूरत पड़ती है, उसके अंदर रहती है आराम से, उसमें हार्वेस्टिंग में इतनी दिक्कत नहीं पड़ती। वैसे अगर वो डंक मार दे तो बुखार आ जाता है, लेकिन वो पाइप जो रहते हैं आप हाथ में दस्ताने पहन सकते हैं या पोलोथीन लेकर इस तरह से पकड़िए और उसे निकाल सकते हैं आराम से, हार्वेस्टिंग हो जाती है।
मेरे एक जानकार हैं जो पिछले एक साल से machli palan कर रहे हैं और उनकी मछली एक किलो की भी नहीं हुई है और वो गालियां निकाल रहे हैं कि यार ये फ़ायदे का सौदा नहीं है, इसमें तो नुकसान है। तो थोड़ा सा इस बारे में आप बताइए।
देखो ये ऐसा होता है उन किसान भाइयों के साथ होता है जो छोटी मोटी जानकारी ली, यहाँ पे देखा वहाँ पे देखा, एक दो जगह फ़ोन पे बात करी और समझते हैं तुमसे बड़ा गुरु कोई नहीं है, अब तुम पूर्ण जानकार हो गए हो। लेकिन ऐसा नहीं है। आप, मैं कहता हूँ एक तो इसमें ट्रेनिंग लेनी ज़रूरी है। ये नहीं कहता मैं कि आप ट्रेनिंग के लेने के लिए मेरे पास ही आओ, आप और कहीं भी जा सकते हो। लेकिन और जगह मैंने देखा है कोई पंद्रह हज़ार रुपये ले रहा है, बीस हज़ार रुपये ले रहा है। हमारे यहाँ फ़ीस भी बहुत सस्ती है, पाँच हज़ार रुपये है। और उसमें जो आप दो दिन रह सकते हो, तीन दिन रह सकते हो। अगर आपके पास समय नहीं है आप एक दिन समझें, और जो आपके यहाँ फार्म पर काम करते हैं आप उन्हें छः दिन या सात दिन के लिए भी छोड़ सकते हो।
तो आपके यहाँ बैच हर महीने चलता है या कब कब होता है ये बैच, थोड़ा बताइए इस बारे में।
मैंने करा था उसमें जो था जैसे भीड़ हो जाती है सैटरडे संडे का रखते हैं, अभी ऐसा रख रखा है मैंने टाइमिंग लेकर, जैसे हम अगले दिन फ्री हैं, हम कहीं नहीं जा रहे, अपने फार्म पे ही हैं, तो हम टाइम का सदुपयोग बहुत करते हैं, तो अपने फ़ोन पर बात हो जाती है और अपने कर लेते हैं और वो आते हैं। लेकिन एक किसान भाइयों से एक निवेदन है हाथ जोड़कर, आप जो है फ़ोन कॉल ज़्यादा हो जाती हैं, आप सिर्फ व्हाट्सअप नंबर है ये, आप सिर्फ इस पर व्हाट्सअप करें। और ऐसा नहीं है कि मैं कोई फ़ोन आज तक ऐसा नहीं है, लाखों फ़ोन आए हैं, बहुत सारे व्यूज हैं, कई सारी वीडियो के डॉक्टर साहब की, लेकिन आज तक शिकायत नहीं आई होगी, फ़ोन मैंने ज़रूर वापस किया है
आप ट्रेनिंग तो प्रोवाइड कराते हैं, इसके अलावा जो किसान भाई नहीं आ सकते तो थोड़ा सा उनके बारे में दो शब्द बोलिए आप।
जी। देखो किसान भाइयों, मैं यही कहना चाहूँगा, काम बहुत अच्छा है, लेकिन कोई भी काम करो काम में जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। काम को समझो तरीके से, आके देखो। ऐसा नहीं है आपके लिए चौबीस घंटे हमारा फार्म ओपन है कि फ़ोन पे कुछ बता दिया, वीडियो में कुछ और दिखा दिया आपको। आप आके देख सकते हैं, यहाँ पे सीख सकते हैं और तभी करें। और मैं यही सलाह दूंगा, ऐसा नहीं है कि आप बहुत बड़ा प्रोजेक्ट शुरू कर दें। स्टार्टिंग में आप आधा एकड़ से करिए, एक एकड़ से करिए और लाभ कमाइए। ऐसा नहीं है कि जितना प्रॉफिट मैं कमा रहा हूँ आप स्टार्टिंग में उतना कमाएँ। आज मैं अच्छा प्रॉफिट ले रहा हूँ, लेकिन उसके पीछे जो है मेरा समय है, पाँच छः साल लगे हैं और मैंने मेहनत भी की है। ऐसा नहीं है कि एकदम से ही आप एक साल में उतना प्रॉफिट लेना शुरू कर देंगे। आज मैं अपने घर पर बैठकर, कहीं मुझे नौकरी नहीं करनी पड़ रही, बाहर नहीं जाना पड़ रहा, अपने घर पर अच्छा खासा प्रॉफिट ले रहा हूँ और बहुत अच्छा बिजनेस हमारा चल रहा है। किसान भाइयों, दस बारह मिनट की वीडियो में इतनी सारी बातें नहीं बता जा सकती, कम से कम साठ सत्तर पॉइंट होते हैं, टॉपिक होते हैं छोटे छोटे। उन्हें जानने के लिए आप अपना किसान फार्म चैनल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे Subscribe करें।
दर्शकों, ये थे हमारे साथ में चौधरी हरविंदर सिंह जी, जिन्होंने आपको fish farming के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी। यदि आपको इनके द्वारा दी गई जानकारी और हमारे द्वारा की गई कोशिश अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।